नमस्कार, cool stylish friends present Satta Ka Sangram देख रहे हैं आप। मेरा नाम है उत्कर्ष चतुर्वेदी और आज हम प्रयागराज में मौजूद हैं। प्रयागराज में सुबह से आपको हमने बताया, जब चाय पर चर्चा की तो मुद्दों की बात हुई, ढेर सारी समस्याओं की बात हुई, दिक्कतों की बात हुई, अपनी अपनी संभावनाओं की भी बात हुई और इसको समझने को भी कोशिश की गई कि आखिरकार इस प्रदेश के, उत्तर प्रदेश के सबसे बड़े ऐसे जिले में जहां पर, या सबसे बड़ी ऐसी लोकसभा में जहां पर न सिर्फ पूरे प्रदेश से बल्कि देश के कई हिस्सों से बच्चे आते हैं, उनके हिस्से के मुद्दे क्या हैं, जहां युवा सबसे ज्यादा संख्या में अपनी बात उठाते हैं, जहां से हमने देखा कि उत्तर प्रदेश में कई सारे आंदोलन शुरू हुए, कई सारी मांगे शुरू हुई, कई सारे प्रदर्शन भी देखने को मिले। क्या वो आंदोलन, वो प्रदर्शन, वो मुद्दे, वो बातें युवाओं के बीच में चर्चा के जितने विषय हैं, क्या वो वोट देने का भी कारण बनता है? क्या मुद्दों की बात सिर्फ बातों तक रह जाती है या फिर उस पर वोट भी हो रहा है? क्या वो मुद्दा ईवीएम में बटन दबाने तक कायम है और या फिर वो सिर्फ एक दबाव की बात है, लेकिन आखिर में जो अक्सर लोग कहते हैं या नेता भी कहते हैं कि हावी समीकरण हो जाता है। इस बातचीत में कुछ युवाओं से ही बातचीत करेंगे ताकि उनके हिस्से के मुद्दों को, उनके हिस्से की बातों को समझ सकें और उनसे ही जान सकें कि आखिरकार इस दो लोकसभा, दो दो लोकसभा जहां बड़ी आती हैं, चाहे वो फूलपुर की बात हो या इलाहाबाद की बात हो, वहां का युवा आखिरकार सोच क्या रहा है। प्रतियोगी परीक्षाओं से लेकर रोजगार तक काफी सारे मुद्दे हैं। उत्तर प्रदेश पुलिस की भर्ती की बात होती है, आरओ एआरओ की बात होती है, ये तमाम विषय हमको उत्तर प्रदेश में जहां जहां हम गए सुनने को मिले, लेकिन जिस जगह से इन विषयों को उठाया गया वो प्रयागराज था। और जो मैंने शुरू में कहा साहब, आप ही से शुरू करता हूं, आप अ, अपना नाम बताइएगा और साथ में शुरू करिएगा, ये बात थोड़ा सा मुझे समझाइए कि युवाओं के हिस्से के मुद्दे क्या हैं, और दूसरा जो मैंने शुरू में भी कहा, क्या युवा उस मुद्दे को वोट में तब्दील कर रहा है या सिर्फ बातों तक, आंदोलन तक, प्रदर्शन तक? हक की बात पर तो लड़ाई होती है, लेकिन क्या वो लड़ाई वोट की भी हो रही है?
जी बिल्कुल, जो है इस समय आप देख सकते हैं प्रयागराज में जो है पूरे उत्तर प्रदेश के 75 जिले के प्रतियोगी छात्र यहाँ के तैयारी करते हैं, एक उम्मीद लगाकर कि यहाँ से जो है अपने भविष्य को सुनिश्चित करते हुए अपने अपने घरों को जाएंगे। यहाँ पर जो स्थिति वर्तमान में है, बेरोजगारी बहुत बड़ी समस्या है। 75 जिले के युवा बेरोजगार प्रयागराज में आकर नौकरी की तैयारी करते हैं, एक अदद नौकरी पाने की ख्वाहिश में अपनी जवानी को बर्बाद करते हैं। लेकिन पिछले कुछ सालों से या लगभग मान के चलिए पाँच छह सालों से रोजगार को लेकर, रोजगार इतना बड़ा मुद्दा हो गया है कि यहाँ से प्रयागराज से प्रतियोगी छात्रों का पलायन हो रहा है, कोई भी भर्ती नया विज्ञापन नहीं आ रहा है। जो कि अगर कोई विज्ञापन आया, जैसे उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती की अगर बात करें या आर ओ आर ओ की बात करें, तो उसमें भी पेपर लीक जैसा मुद्दा इतना प्रासंगिक हुआ कि उनको उन भर्तियों को रद्द करना पड़ा। तो युवाओं का भविष्य कहीं ना कहीं अंधकार में है। और जो है उत्तर प्रदेश में जो जहां तक भर्तियों की बात है, शिक्षक भर्ती एक बहुत ज्यादा तादाद में उत्तर प्रदेश के नौजवानों की बेरोजगारी को दूर करती है। वह शिक्षक भर्ती इस समय जो है लगभग छह सालों से एल टी जी आई सी की अगर बात करें राजकीय इंटर कॉलेज की, तो पिछली भर्ती आई थी 15 मार्च 2018 को और यह मार्च बीत गया है, 2024 चल रहा है। छह साल में राजकीय इंटर कॉलेज में शिक्षकों की भर्ती नहीं हुई। अशासकीय माध्यमिक विद्यालयों की अगर आप बात करेंगे तो पिछली भर्ती 2016 में एक आई थी, लगभग साढ़े नौ हजार की भर्ती। उसके बाद पांच साल के बाद 2021 में पंद्रह हजार एक सौ अंठानवे की भर्तियां आई थी टीजीटी पीजीटी की। उसके बाद 22 और 23 और 24 ये तीन साल इधर हो गया, कोई भर्ती नहीं आई। पिछले पांच साल में एक ये भर्ती आई थी पंद्रह हजार एक सौ अंठानवे की। तो जो युवा बेरोजगार है और शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहा है, अगर आप जो है प्राइमरी शिक्षक की बात करें तो उनहत्तर हजार भर्ती आए, लगभग छह साल हो गया प्राइम प्राइमरी सेक्शन में, आज तक कोई भर्ती नहीं आई। बेसिक शिक्षा मंत्री जी का बयान है कि हमारे पास सरप्लस शिक्षक हो गए हैं, ज्यादा तादाद में शिक्षक हो गए, इसलिए हम भर्ती नहीं निकालेंगे। माध्यमिक शिक्षा मंत्री का बयान था गुलाबो देवी जी का पिछले 2023 के द्वितीय सत्र में, जो आपका विधानसभा का द्वितीय सत्र चला था, उसके प्रथम मंगलवार में उन्होंने जो है बयान दिया था कि लगभग अशासकीय माध्यमिक विद्यालयों में प्रवक्ता के चार हजार तीन सौ चौसठ पद रिक्त हैं और टीजीटी के बीस हजार चार सौ पचासी पद रिक्त हैं। तो इतनी भारी संख्या में लगभग चौबीस हजार अशासकीय माध्यमिक विद्यालयों में भर्तियां रिक्त हैं। लगभग छह हजार से ऊपर राजकीय इंटर कॉलेज में शिक्षकों की भर्तियां का अधियाचन लोक सेवा आयोग को आया हुआ है और लगभग सवा लाख के ऊपर बेसिक शिक्षा मंत्री जी का बयान है कि सवा लाख के ऊपर प्राथमिक शिक्षक जो है जो है के पद खाली हैं, लेकिन शिक्षक सरप्लस हो गए, इसलिए हम विज्ञापन नहीं देंगे। तो इतनी
मैं एक चीज उसमें पूछना चाह रहा हूँ, लाखों की संख्या, हजारों की संख्या, कुल योग कर लें तो लाखों भर्तियां ऐसी हैं जो आई नहीं हैं, जो रिक्तियां हैं, मतलब जो पद हैं लेकिन उनको सरकार नहीं भर रही है, उनके लिए वैकेंसी नहीं निकाल रही है। क्या वो आप लोगों के जो तमाम छात्र संगठन होते हैं, जो छात्रों के समूह होते हैं, अक्सर एक बात कही जाती है कि चाहे वो लखनऊ का इको गार्डन हो, चाहे वो प्रयागराज में लोक सेवा चयन आयोग के बाहर के दफ्तर के बाहर का गेट हो, वहां सब एक होते हैं, लेकिन उसके बाद जब अपने अपने जिलों, शहरों, लोकसभा क्षेत्रों, विधानसभाओं में जाते हैं तो वो तमाम जो अभ्यर्थी हैं वो बट जाते हैं, फिर समीकरणों पर, तमाम चीजों पर वोट डलता है। इसलिए ये सारी चीजें मुद्दों में, मैनिफेस्टो में, उम्मीदवारों की जुबान तक नहीं पहुंच पाती। क्या ये बंटवारा हो जाता है?
देखिए, बेरोजगारों की जो समस्या है, बंटवारा अपने अपने जनपदों में होता होगा मैं नहीं जानता, लेकिन अगर एक बेरोजगार प्रयागराज में है और वह प्रभावित है बेरोजगारी से, तो कहीं ना कहीं उसका परिवार भी प्रभावित है, उसका परिवार भी जो है उस परेशानियों में जूझ रहा है जिसमें उसका लड़का जूझ रहा है। तो ऐसी समस्याओं से वोट को लेकर जो है कहीं ना कहीं इसका असर पड़ेगा। बेरोजगारी एक मुद्दा भले पॉलिटिकल पार्टियों ने नहीं बनाया है, मुद्दे तमाम ऐसे मुद्दे बनाए जा रहे हैं जिसका कोई अस्तित्व वर्तमान में नहीं है। बेरोजगारी सबसे बड़ी बड़ा मुद्दा है और तमाम जिलों के जो प्रतियोगी छात्र यहाँ आ रहे हैं और अपने अपने जिलों में भले ही जाते हों, लेकिन वो जो समस्या उनकी बेरोजगारी की नौकरी उनको नहीं मिल रही है। लाखों पद रिक्त हैं उत्तर प्रदेश में, विज्ञापन का कोई अता पता नहीं है, परीक्षाएं समय पर नहीं होती हैं, जो है परिणाम घोषित नहीं होता। अगर परिणाम घोषित होता है तो फिर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तक मामले जाते हैं। तो एक नौजवान बेरोजगार जो है, अगर वो 20-21 साल में इलाहाबाद आता है तो लगभग 35-36 साल उसकी उम्र हो जाती है और नौकरी नहीं पाकर वापस जाकर कृषि कार्य करता है। तो ये बहुत बड़ी समस्या है और इसको पॉलिटिकल पार्टियों को देखना चाहिए और इसका असर कहीं ना कहीं चुनाव पर पड़ेगा, क्योंकि ये हमारे हमारी जिंदगी का मसला है और ये हमारे दर्द से जुड़ा हुआ है बेरोजगारी।
आपका नाम साहब?
विक्की खान।
जी, और विकी, आपने जो आखिरी लाइन कही ना वो महत्वपूर्ण हो जाती है कि राजनेताओं को अगर नहीं सुन रहे हैं तो सोचना चाहिए, युवाओं की बात करनी चाहिए। कई आपके साथी और आए जो खड़े हैं, मैं एक करके बात करना अगर शुरू करूं, यहीं से शुरू करता हूं। सबसे बड़ी समस्या दिक्कत क्या है और उसके साथ एक चीज और बताइए, क्या कोई राजनेता, कोई राजनीतिक दल उस समस्या दिक्कत पर बात करता नजर आता है? अपने नाम के साथ शुरू करना।
मेरा नाम अंजनी कुमार।
हम्म,
मैं वैकेंसी को लेकर हमेशा मतलब सभी लड़के जो हैं मार खाते रहते हैं।
हम्म,
वैकेंसियाँ कम आती हैं और पर ये सर, सर बता रहे हैं कि वैकेंसी आती है सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में चली जाती है ये बात तो सही है।
हम्म।
हमेशा भी यही होता है।
तो वैकेंसी को लेकर दिक्कत क्या है कि आप लोगों को क्या लगता है नहीं आती है वो दिक्कत है, आपको लगता है सही तरीके से चयन नहीं होता है वो दिक्कत है, परीक्षा नहीं होती है वो दिक्कत है, या फिर रिक्तियां हैं लेकिन सरकार उसका कैलेंडर नहीं बना पा रही है वो दिक्कत है? दिक्कत क्या है?
तो दिक्कत ऐसे है कि होती तो है वैकेंसियाँ बहुत कम आती हैं आती भी हैं तो वो कहीं ना कहीं फंस जाती हैं।
हम्म।
अभी जल्दी में हाल ही में आई है पुलिस की भर्ती उसमें भी देखिए पेपर लीक हो गया सब बेकार हो गया सब।
सब बेकार हो गया। कोई नेता, कोई पार्टी बात करते दिखाई देती है कि हम आएंगे तो ये नहीं होगा? युवाओं के हिस्से की बात है किसी के घोषणा पत्र में, दावों में, भाषणों में जितना सुन पा रहे हैं?
सर ऐसा तो कोई कुछ नहीं लगता ज़्यादा कोई बात ही नहीं करता है युवाओं के लिए।
वो एक खाली स्थान है ना, वो भी बना हुआ है। क्या दिक्कत परेशानी है या क्या अच्छा है?
नकल हो जाता है सबसे बड़ी दिक्कत यही है नकल माफिया आ जाते हैं। पेपर सही से नहीं हो पाता है। सीटें सारी बिक जाती हैं पहले। जो पढ़ने वाले वो पीछे रह जाते हैं जो नहीं पढ़ते वो आगे बढ़ जाते हैं। अब हम यूपी पुलिस का पेपर दिए थे उसमें नकल हो गया हम लोग 105 क्वेश्चन तक गए। जिनको चीट मिल गया एक सौ पैंतीस एक सौ पैंतालीस हम लोग पीछे रह गए।
अब अगर फाइनल हुआ होता तो पढ़ने वाले किसी का नहीं होता, जो जो नहीं पढ़ रहा था उसी सब लोगों का हो जाता, जो जितना याद कर पाए, जिसको जितना पहले मिल गया पेपर।
क्या नाम आपका?
जुबेर शेख।
जुबेर, मतलब मैं जो आपकी बात से समझा कि अगर यूपी पुलिस का वो परीक्षा लीक की बात नहीं आती तो भी आपका कहना है कि उसमें गड़बड़ हुई थी।
हाँ, तब भी गड़बड़ हुई थी। सब लोगों को पहले पेपर मिल गया था, जिसको मिल गया था वो 135, 140 ऐसे कर रहा था।
हम्म, हम्म,
हम लोग पढ़ने वाले, हम लोगों को कहीं से नहीं मिला तो हम लोग 105, 107 ऐसे क्वेश्चन रह गया, तो हम लोगों का थोड़ी ना होता। वो होता उन्हीं का जिनके पास पेपर मिला था पहले 130, 135।
हम्म।
अब एक शिफ्ट में साढ़े बारह लाख लोगों का पेपर हुआ, साठ हज़ार वैकेंसी है।
और उसको भी
अगर एक शिफ्ट का पेपर भी नकल हुआ तब भी तो पूरी वैकेंसी चली गई साठ हज़ार उसी में।
ठीक बात है। और मुझे तो जितना ध्यान है वो प्रयागराज के ही युवा थे जिन्होंने ये साबित किया कि ये पेपर लीक हुआ है। शुरू में तो माना ही नहीं जा रहा था कि पेपर लीक हुआ है। ठीक बात है।
अनशन किए गए। हाँ, बहुत सारे जो है इसके लिए प्रयास किए गए। लोकसभा आयोग पर धरना प्रदर्शन किया गया, जगह जगह कितनी तोड़फोड़ हुई, लड़ाई झगड़े हुए, उस मुद्दे को रखा गया। अंत में सरकार ने इसको माना कि हाँ ये ऐसा हुआ है, ये तो पहले मानी नहीं।
हमको तो याद है शुरू में विज्ञप्ति आई थी कि भ्रामक तथ्य हैं, गड़बड़ियाँ हैं, लोग शिकायत कर रहे हैं, तो अपने आप लोगों से कहा गया शायद कि सबूत आप लोग दीजिए कि पेपर लीक हुआ है।
अरे यहाँ बच्चे ले जाके फोटोकॉपी निकलवा करके सबूत, वायरल पेपर के सबूत दे रहे थे, तब भी उसको नहीं माना जा रहा था।
हाँ, मतलब मैं यही पूछना चाहता, हम लोग जितने उस रिपोर्टिंग को देखे तो उसमें कहा गया कि आप तो पेपर देने के बाद पेपर लेकर आ रहे हैं, ये लीक वाला हिस्सा नहीं है, ये भी कहा गया था।
आ गया था। और लगातार जो है मतलब पुलिस लगा करके बच्चों को ऐसा ट्रीट किया जा रहा है जैसे आतंकवादी हैं। ऐसा एक्शन लिया गया शुरू में कि जैसे कि बच्चे यहाँ से भाग जाएं, लोक सेवा आयोग पर किसी प्रकार के धरना प्रदर्शन ना हो। लेकिन अंत में बच्चों का, युवाओं का ताकत उनको नजर आया, उनको लगा कि नहीं इससे हानि हो सकती है आने वाले चुनाव में या आने वाले राजनीतिक करियर में, इसीलिए उन्होंने क्या किया, इसको फिर से जांच बैठाई और फिर से देखा। अंत में उन्होंने इसको कैंसिल किया।
तो जैसा उन्होंने कहा, मैं वही पूछता हूँ, जैसा इन्होंने भी कहा, जैसा भाई ने भी कहा, सब लोग यही कहते हैं कि आप लोग के मुद्दे तो हैं, दिक्कत भी है, परेशानी भी है। जो उन्होंने कहा दस दस साल खराब हो रहा है, अगर चार चार पांच पांच साल वैकेंसी नहीं आ रही, जो आ रही है वो फिर छह छह महीने के लिए टल रही है।
देखा जाए तो जो वैकेंसी आ भी रही है, आप उसमें भी ध्यान दीजिए, पहले जो वैकेंसी आती थी जिसमें जो है 500 सीट या 1000 सीट हुआ करती थी, आज वो सीटें घटा करके 250 सीट, और जिसमें 1500 सीट आती थी वो 800 सीट, मतलब कि क्या संख्या भी घटती जा रही है, बेरोजगार युवक बढ़ते जा रहे हैं और वैकेंसी की संख्या घटती जा रही है, तो ऐसे में कहाँ रोजगार मिलेगा?
हाँ।
वो तो और ज़्यादा जो है बेरोजगारी की समस्या बढ़ती जाएगी।
आपका नाम?
संदीप कुशवाहा।
संदीप, एक तर्क ना खूब देते हैं नेता जब हम अलग अलग जगहों पर जाकर बात करते हैं, और वो मैं बाकियों से भी पूछना चाहूंगा, वो कहते हैं रोजगार का मतलब क्या सबको सरकारी नौकरी ही मिलना चाहिए? क्या सर को सरकारी नौकरी, और क्या जिस तरीके से देश की आबादी बढ़ रही है फिर युवाओं की संख्या बढ़ेगी तो सबको सरकारी नौकरी देना तो संभव भी नहीं हो पाएगा। फिर उस तर्क पे आप लोग क्या बोलते हैं?
देखिए, सरकारी नौकरी सभी को, सरकारी नौकरी सभी को नहीं मिलनी है, वो वैसे भी तय है, जितने कॉम्पिटिटर हैं और जितनी संख्या निकाली जा रही है वही मिलनी है।
सरकारी नौकरी।
वो मिलनी सबको बहुत ज़्यादा नहीं, जो बचेंगे, जो अपने आप को लगेगा कि मैं कॉम्पिटिट कर सकता हूँ, वो आप, वो कॉम्पिटिट करके सरकारी नौकरी में आएंगे। जो नहीं कॉम्पिटिट कर पाएंगे वो जो है उसका रास्ता खोजेंगे, भाई मैं नहीं कर पाया, लेकिन कम से कम वो पेपर तो देंगे।
अच्छा, आप में से जो जो बात करना चाहता है ना, इधर पीछे आ जाइएगा ताकि वो पता चले, क्योंकि मैं अभी इधर आगे बढ़ा था तो दो भाई आगे चले गए। जी।
सरकारी नौकरी सबको नहीं दी जा सकती है, लेकिन तमाम लाखों पद हैं उनको तो भरा जा सकता है ताकि कुछ लाख बेरोजगार बेरोजगारों को नौकरी मिल सके। यह सरकार की जो मंशा है, चाहे कोई भी सरकार रही हो, मैं साफ कहना चाहता हूं, बेरोजगारों के हित में किसी ने काम नहीं किया। और वर्तमान में जो है पाँच सात आठ साल तो बेरोजगारों के दृष्टिकोण से बिल्कुल ही खराब रहा है हमारा करियर जो है, कहीं भी कोई नौकरी की गुंजाइश नहीं, कोई नई भर्ती नहीं, कोई परीक्षाएं नहीं, कहीं कोई परिणाम नहीं। नौकरी मतलब अगर हम घर से आते हैं तो ये मान के चला जाता कि हम पांच वर्षीय और दस वर्षीय कार्यक्रम के तहत जो है हम प्रयागराज पहुंच रहे हैं। वहां सवाल एक बहुत बड़ा होता है, रिश्तेदार हैं, परिचित हैं, शुभचिंतक हैं, वो पूछते हैं कि भैया तैयारी कितने साल तक करेंगे। एक खतरनाक सवाल होता है जिसका हम लोग जवाब बिल्कुल नहीं दे पाते हैं। हम लोग समाज में हंसी के पात्र बन जाते हैं, मजाक के पात्र बन जाते हैं। दिन रात चौबीस घंटा हम पढ़ाई करते हैं, अपने किताबों से लगातार जो है जुड़े रहते हैं और इस उम्मीद से जुड़े रहते हैं कि एक नौकरी हमको मिलेगी तो नौकरी तब मिलेगी ना जब भर्ती आएगी, भर्ती आएगी, आवेदन होगा, परीक्षा होगी, परिणाम घोषित होगा, तब तो जो है हमें पता चलेगा कि हम जीत गए कि हार गए। तो सरकारी नौकरियां सबको नहीं दिया जा सकता और न किसी सरकार ने आज तक किया है और न आने वाले समय में भी कोई कर पाएगी। लेकिन लाखों पद जो खाली हैं, डेढ़ से दो लाख पद जो है शिक्षकों में खाली हैं, लाखों पद, पद जो है पुलिस भर्ती में खाली है, अब लोक सेवा आयोग में तमाम लाखों पद खाली हैं, तो उन पदों को क्रमवार धीरे धीरे भर, भरते रहिए, उसका विज्ञापन निकाला जाना चाहिए ताकि बेरोजगार युवाओं में एक उम्मीद बनी रहे कि नहीं विज्ञापन निकल रहा है, नौकरियां हमको मिलेंगी, आज नहीं तो कल मिलेंगी, इस बार अगर हम फेल होंगे तो जो कमी है उसको सुधार करेंगे, फिर से नए तरीके से एग्जाम देंगे और हम फिर सफल होंगे। लेकिन जब
दूसरा पहलू भी हो सकता है जो आप कह रहे हैं, शायद अगर भर्तियां लगातार आती रहेंगी तो जो उन्होंने कहा, शायद बच्चे को ये भी पता चल जाएगा कि ठीक है मैं कम्पीट करने लायक नहीं हूं तो मैं उस वो समय को कहीं और लगा लूं। वो जो आपने कहा कि अगर प्रक्रिया पूरी होगी तो परिणामों से इंसान को अपने बारे में भी पता चल जाएगा कि वो योग्य अपने आप को पा रहा है नहीं पा रहा है। आप बहुत देर से सुन रहे हैं, क्या मानना है कि युवाओं के हिस्से की बात, और जो उन्होंने कहा ये व्यंग हमको भी कोई बता रहा था कि जब पहुंचते हैं तब दाढ़ी भी ढंग से नहीं आती है और जब तक नौकरी तलाशते हैं तब तक वो सफेद भी हो जाती है और इस बीच में अवस्था वही रह जाती है।
वही सीधा साधा उदाहरण दिख रहा है आपके सामने, वैसा ही है सेम। तो जो वर्तमान चल रहा है ना, इसमें सुदृढ़ करना चाहिए व्यवस्था को। मतलब ये नहीं कि जो क्वालिफाई है, जिसके अंदर मतलब योग्यता है, वो लेके जाएगा। आप अपना काम करिए, युवा पढ़ने का काम करें।
तो ये सारी व्यवस्थाएं निर्मल तरह की होनी चाहिए, स्वच्छ है, मतलब कहीं सिस्टम में गड़बड़ी हो जाती है।
उन्होंने कहा भी कि नियमित तौर पर भर्ती आए, प्रक्रिया पूरी हो, जितनी वैकेंसी है वो, जितनी रिक्तियां हैं वो आ जाएं और पूर्णता को प्राप्त करें, ये नहीं कि कोई कोर्ट में या कोई कहीं है।
जो एलिजिबल होगा वो लेके जाएगा, जो पढ़ेगा, जो मेहनत करेगा, संघर्ष करेगा, वो लेके जाएगा। तो इसमें व्यवस्था जो बनी है उसको थोड़ा रास्ता क्लियर होना चाहिए।
आपका नाम?
कृपा शंकर।
मैं आता हूं आपके पास, थोड़ा सा इन भाइयों से भी इधर भी। हाँ, आप इशारा कर रहे थे, बताइए।
देखिए, सबसे पहले तो मेरा नाम प्रियांशु विद्रोही है।
नाम के साथ शुरू कर रहे हैं आप।
सबसे पहले तो भारत एक लोक कल्याणकारी राज्य है और लोक कल्याणकारी राज्य होने के नाते सरकार की ये जिम्मेदारी है कि इस देश के युवाओं को, इस देश के ऐसे लोगों को जिनको रोजगार की आवश्यकता है, उनको रोजगार के अवसर उपलब्ध कराए, पहली चीज। दूसरी चीज, रोजगार न देने का ये त, मतलब ये तरीका ये बात तो नहीं है कि आप सीधे सीधे वैकेंसियां खत्म करना शुरू कर दीजिए, वैकेंसियां न निकालना प्रारंभ कर दीजिए और उसका तर्क सिर्फ एक दीजिए कि हम सबको नौकरी नहीं दे सकते। केंद्र सरकार की 30 लाख वैकेंसीज हैं, अलग अलग विभागों में मिलाकर के 30 लाख पद खाली हैं केंद्र सरकार में। अगर अलग अलग राज्य सरकारों का मिला लिया जाए तो लगभग 60 से 70 लाख पद खाली हैं। आप उन पर वैकेंसीज क्यों नहीं निकाल रहे हैं, उनको क्यों नहीं भर रहे हैं? और ये डाटा में हवा हवाई नहीं कि सदन में दिया गया, सरकार के द्वारा दिया गया डाटा है कि केंद्र में 30 लाख पद खाली
हाँ, आपके आने से पहले उन्होंने बाकायदा बताया कि विधानसभा में किस किस मंत्री ने कब कब किस दिन बोला।
जी जी, तो सरकार इस पर लगातार जो है कोई वो नहीं करे। दूसरी चीज, ये प्राइवेटाइजेशन की तरफ लगातार बढ़ाए दे रहे हैं। मतलब जो नौकरियां एक तो आप निकाल नहीं रहे हैं, जो पहले से रोजगार के अवसर थे, जिन क्षेत्रों में लोगों को रोजगार मिलता था, उनको भी आप जो है प्राइवेट कर दे रहे हैं। रेलवे देश का सबसे बड़ा नौकरी देने वाला क्षेत्र था, उसमें बताइए आप लोको पायलट की तीन तीन हजार वैकेंसियां निकाल रहे हैं, जबकि खाली कितने पद हैं, कितनी कमी है, डबल ड्यूटी जो है करना पड़ रहा है जो पायलट्स हैं, लेकिन फिर भी आप वैकेंसीज नहीं निकाल रहे, क्या कहा जाए इस पर?
आप या आप में से कोई भी जो बोलना चाहे मुझे इशारा कर देना, क्योंकि मतलब जी इतना हल्का इशारा मत करना कि मुझे एक उंगली का ध्यान देना पड़े दोस्त।
जी।
हाँ।
नवनीत कुमार। जी, अभी आप देख रहे हैं, मैं बात बात कर रहे थे तो नौकरी की और वैकेंसी की। आप पहले देखेंगे कि पहली तो वैकेंसी नहीं आती है, ऊपर से अगर कोई आई भी, अब अगर रेलवे में आई थी 2019 में, जाके फाइनल हुई है 2023 में, 23 लास्ट में लगभग। उसके बाद पुलिस की भर्ती पाँच साल बाद आई है, उतनी भर्ती आई है। उसके बाद 60 लाख बच्चे पेपर दिए हैं, 60 लाख बच्चे फॉर्म भरे थे। उसके बाद क्या हुआ, पेपर लीक हो गया। यूपीएससी ट्रिपल यूपीएससी का फॉर्म आया, आर ओ आर ओ का, उसका पेपर लीक हो गया। कितने उसमें मतलब आप देखिए कितने बच्चों का भविष्य अधर में लटका देती है सरकार। उसके बाद जब बच्चे इसका प्रूफ देने को तैयार हुए तो उनके ऊपर पीछे से पुलिस और एसटीएफ क्राइम ब्रांच के लोग लगा दिए गए कि मतलब जो बच्चे प्रूफ दे रहे थे उनको ये वो बच्चों को खुद ये करना पड़ रहा था कि आपके पास ये आया कहाँ से।
ये सब लगा दिया जा रहा था। तो आप देखेंगे सरकार बिल्कुल रोजगार के नाम पे एकदम ध्वस्त है, एकदम कुछ भी छात्रों के साथ नहीं कर रही है। और उसके बाद आप शिक्षा का देखेंगे, यही हम हम लोग इलाहाबाद विश्वविद्यालय में पढ़ते हैं, 400% फीस बढ़ गई यहाँ की। उसके बाद जे जो जो छात्र यहाँ आंदोलन कर रहे थे, आप अभी हम हम और हमारे साथी यहीं हम लोग अभी आए हैं, गुंडा एक्ट की सबको नोटिस जा रही सबके घर पे, सब आके यहाँ जवाब दे रहे हैं और उसके बाद सबके यहाँ मुकदमा लग रहा है, सब यहाँ से बेल ले रहे हैं। तो आप ये बताइए कि लोकतंत्र में अगर कहीं गलत हो रहा है उसके खिलाफ आवाज उठाना क्या अन्याय है? आप उसके फर्जी फर्जी मुकदमे छात्रों के ऊपर छत्तीस छत्तीस पैंतीस पैंतीस तीस तीस मुकदमे लगा दे रहे हैं, एक न्याय है कहीं का? कोई आवाज ना उठाए गलत के खिलाफ, एकदम तानाशाही अपने घोर घोर चरम पे चलेगी।
एक चीज बताओ, जो मैं पूछा भी था, आप शायद थोड़ा देर से आए, मैं उधर भी पूछ रहा था कि जब आप लोग बात करते हैं, आप लोग एक समूह के तौर पर एक समस्या को लेकर लोगों के सामने जाते हैं, संगठनों के सामने, सरकारों के सामने जाते हैं, लेकिन जब वोट की बारी आती है, इन मुद्दों पर सरकारों को बनते बिगड़ते उत्तर प्रदेश के इतिहास में शायद बहुत कम देखा गया, इन मुद्दों पर सांसद चुनते बहुत कम देखा गया। एक उदाहरण पेश करने की कोशिश हुई कि छात्र संघ के बीच में से प्रत्याशी रखा जाए तो वहां जीत नहीं मिलती। फिर नेता ये अक्सर कह देते हैं कि देखिए मुद्दों की बातें बातों तक रह जाती है, वो वोट में तब्दील नहीं होती। तो क्या वहां पर जाकर आप सब लोग अलग-अलग चीजों में बढ़ जाते हैं? क्या क्या कमी हो जाती है उन चीजों पर किसी को चुनने या नहीं चुनने पर?
नहीं देखिए, अभी तक जो इधर लगभग पिछले दो चुनाव में जो परंपरा चली आई, इसमें जाति धर्म मजहब ऊपर आ गया। जो क्षेत्रीय मुद्दे थे, शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, आप यही कोरोना के समय देखे होंगे कितनी यही लाशें लोगों को लकड़ियां तक नहीं मिल रही थी जलाने के लिए, यहीं वो पुल के नीचे वहीं सब दफनाया जा रहा था। लेकिन उसके बावजूद भी सरकार क्या कही कि लोग अफवाह फैला रहे हैं, सिर्फ कोरोना में तीन मौत हुई है, तीन मौत उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कहते हैं।
मैं यही तो पूछ रहा हूँ ना, अगर वो अंतर आप लोगों को दिखा तो वो वोट में तब्दील क्यों नहीं हुआ? देखी तो जनता नहीं है, चुना भी जनता ने है। तो क्या आप लोग जिन बातों को उठाते हैं जमीन पर वोट देते समय पर, क्या वो बातें खुद अपने दिमाग से भी पीछे हो जाती हैं क्या?
नहीं, अब लोग धीरे धीरे ये बातें समझ रहे हैं, समझ रहे हैं और इसका परिणाम भी मिलेगा लोगों को।
जरूरी नहीं से पूछ रहा हूं, मैं एक सवाल रख रहा हूं, क्योंकि देखिए आप लोगों के मुद्दे हैं, संगठन के तौर पर आपकी जो संख्या दिखती है वो परिणामों पे कम दिखती है।
जो जो आप कह रहे हैं कि ये मुद्दे वोट में तब्दील क्यों नहीं हो पाते, तब्दील कब हो?
नहीं, मैं तो ये पूछ रहा हूँ होते हैं कि नहीं होते हैं?
देखिए, ये सरकार पूरा का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर, पूरी की पूरी अपनी प्रणाली जो है वो इस बात पर लगा दे रही है कि लोगों के अंदर ये चेतना आ ही ना पाए कि हमारा जीवन पांच किलो राशन से ऊपर भी है। वो इसी बात में खुश रहे, उनको इस बात की कोई चिंता ना हो कि हमें रोजगार की भी आवश्यकता है, हमें शिक्षा की भी आवश्यकता है, हमें और किसी चीज की भी आवश्यकता है। वो इस बात में संतुष्ट रहे कि वाह कितनी बढ़िया सरकार है, पांच किलो राशन दे रही है और अगली बार क्या पता मोदी जी एक किलो देसी घी भी दे दें, अपना चावल घी खाइए और मस्त रही। पहली चीज। दूसरी चीज जो आप कह रहे हैं, जब लोगों के अंदर शिक्षा होगी तभी तो चेतना आएगी, तभी तो अपने हित की बात सोचेंगे। ये सरकार कहती है कि हम भारत को विश्वगुरु बना रहे हैं। बताइए, जब भारत विश्वगुरु था आदिकाल में, तो क्या वो इसलिए था कि यहाँ बहुत अच्छे मसाले होते थे, यहाँ के राजा बहुत अच्छे थे, यहाँ के जो है धन धान्य बहुत था, इसलिए नहीं था। भारत विश्वगुरु इसलिए था यहाँ की बौद्धिक परंपरा बहुत उत्कृष्ट थी, यहाँ की चेतना बहुत उत्कृष्ट थी। आज आप शिक्षा का स्तर नीचे गिरा करके और कहते हैं कि हम भारत को विश्वगुरु बना देंगे। जो विश्वविद्यालयों की स्थापना की गई थी कि आम गरीब मजदूर रेहड़ी पटरी किसान का बच्चा जाए और कम पैसे में उच्च स्तर की शिक्षा प्राप्त करे, आप विश्वविद्यालयों में फीस बढ़ा करके ऐसा माहौल बना दे रहे हैं कि गरीब का बच्चा विश्वविद्यालय में पहुंच ही ना पाए। जब वो शिक्षा
वो जो उन्होंने बताया 400 गुने तक की वृद्धि, और ये मुझे कई जिलों में बच्चों ने कहा कि किताबों, पेन के, किताबों के रेट, फीस के रेट अगर आप देखेंगे तो अंतर दिखाई देता है। आप बोलना चाह रहे हैं या नहीं, पहले तो मैं नहीं समझ पा रहा था क्योंकि मैंने वो कहा था।
सर मैं बोलना चाह रहा हूँ, मेरा नाम शशांक गिरी है। जैसे सर हर फील्ड की क्या नाम है वैकेंसी नहीं आ रही, सेम इससे भी ज़्यादा बुरी हालत टेक्निकल फील्ड की है। टेक्निकल फील्ड में हम बात करें डिप्लोमा और बीटेक की, जैसे कोई ब्रांच इलेक्ट्रिकल है, मैकेनिकल है, सिविल है, उसमें लोगों ने अपना डिप्लोमा तीन साल का किया हुआ है, बीटेक किया हुआ है चार साल का। 2021 से तीन चार साल तीन चार साल हो गए, तब से कोई वैकेंसी नहीं आई। यूपीपीसीएल में वैकेंसी नहीं आई, जो क्या नाम है पावर कॉर्पोरेटेड लिमिटेड है, क्या नाम है विद्युत निगम का, न यूपीपीसीएल नहीं आई, न यूपीआरवीएनएल आई, यूपी जल निगम का भी एक नोटिफिकेशन बताया था, इन तीनों में भी नहीं आई। उत्तर प्रदेश में चार पाँच साल से कोई टेक्निकल में वैकेंसी नहीं आई। इस बार सब लोग इलेक्शन से पहले धरना दिए जाकर लखनऊ लोक सेवा आयोग में, उन्होंने फिर भी कोई मतलब कोई एक्शन ही नहीं लिया और फिर अब चुनाव का माहौल आ गया और टलते चीज़ें चली गई, अगली साल तक के लिए चली गई। और इंसान करे क्या, इतने साल से तैयारी कर रहा है, घर का भी प्रेशर है, फिर प्राइवेट के लिए भी जाए तो प्राइवेट में आईटी कंपनी और सी सी एस सी कंप्यूटर, यही दोनों का बोलबाला है। अगर करना है तो अपना फील्ड इलेक्ट्रिकल है तुम्हारा, तो तुम इस फील्ड में काम छोड़ के तुम आओ कंप्यूटर में अपनी कोडिंग सीखो, फिर इसमें अपना तुम अप्लाई करो। और इलेक्ट्रिकल वालों को इतनी ज़्यादा पैकेज भी नहीं मिल रही है, तीन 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 साढ़े तीन लाख का क्या पैकेज मिल रहा है, जिसमें इंसान यहाँ से उत्तर प्रदेश से जाएगा क्या नाम है पुणे या दिल्ली, उसका आधा से ज़्यादा तो रेंट लग जा रहा है। बीस बाईस हज़ार रुपये तुम दे रहे हैं, पूरा का खर्चा खुद का ही निकल नहीं पा रहा है, उसमें क्या करेगा। इसलिए लोग सोच रहे हैं कि क्या नाम है जो टेक्निकल फील्ड के हैं वो अपने फील्ड में काम करना चाह रहे हैं, पर वैकेंसी ही नहीं आ रही, जिससे लोग परेशान हैं हर एंगल से। और बाकी नॉन टेक्निकल की तरफ तो मुंह उठा के भी नहीं देख सके, उधर तो और भी बुरी हालत कर रखी है उन लोगों ने। तो
बताइए, जैसे आपने कहा वैकेंसी, क्या कोई नेता, कोई भी, और मैं किसी एक पक्ष की बात नहीं कर रहा हूँ, क्या आपको दिखाई देता है कि कोई इस बात की गारंटी देता है कि हम इन कमियों को, इन चीजों को दूर करेंगे? क्योंकि रोजगार का दावा एक बहुत बड़ा दावा होता है, लेकिन जैसे आपने कहा ना, फिर धीरे धीरे वर्गीकरण को भी देखना है कि एक जगह तो आ गई, एक जगह नहीं आई। अभी हम कुछ दिनों पहले हम अलग अलग जिलों में जब बात करते हैं, और रोज युवाओं से बात करता हूं मैं, वहां मुझे कुछ बच्चों ने बताया कि देखिए हम जो कोर्स पढ़कर निकल रहे हैं टीचिंग के, वहां पर तो भर्ती पांच साल से नहीं आ रही है, तो अब हम अगले पांच साल और बच्चे पढ़ के निकलते जाएंगे, उनकी नौकरी नहीं आएगी। अगर कहीं और आ रही है और हमारी नहीं आ रही तो भी तो हम बेरोजगार रह जाएंगे।
तो सर जब जब वैकेंसी क्या नाम है,
मूल सवाल ये है कि क्या कोई भी पक्ष, कोई भी नेता, कोई भी पार्टी इस पर बात करते दिखाई देती है कि हाँ ये कमी है, इतने सारे संख्या, इतने सारे बच्चे हैं, जैसे हर कोई कहता है ना ढेर सारा वर्ग, आजकल शब्द चला है, हर सरकार का हर पार्टी का अपना लाभार्थी वर्ग है। क्या बेरोजगारी को एड्रेस करने को कोई बात करता है?
सर अब तक तो नहीं, पर अब इलेक्शन आया हुआ है तो सामने वाली जो अपोजिशन पार्टी है,
इलेक्शन के दौर को तो भूल जाइए, छह महीने की बातों को तो मैं सच कहूं तो भूल जाइए, साढ़े चार साल बात होती है क्या?
अब तक तो नहीं, किसी ने नहीं की कि क्या नाम है इस, इस क्या नाम है वैकेंसी से लेकर रिलेटेड तो नहीं किया। अब अब आए इलेक्शन तो सभी लोग अपना बेरोजगारी का इलेक्शन में सब वैकेंसी लाएंगे, वो सब दे रहे हैं। अब इसके बाद क्या होगा वो तो वक्त ही बताएगा।
वो आप ही लोग तय करेंगे, वक्त भी नहीं बताएगा। हाँ भाई कोई बात नहीं, ठीक है, हाँ हाँ बिल्कुल। और उसके बाद मुझे उनसे भी, मैंने उनको बोल कर रखा जी,
देखिए, अगर इस पर हम देखें तो कांग्रेस का और इंडिया गठबंधन का रवैया मुझे थोड़ा सा सकारात्मक दिखता है, क्योंकि जब से अग्निवीर योजना आई है तभी से लगातार राहुल गांधी इस बात को कह रहे हैं कि हमारी सरकार आएगी तो हमें चार साल का जो सिस्टम है इसको पहले बात खत्म करेंगे और नियमित भर्ती जिस तरह से पहले होती थी और अपना पूरा वो कार्यकाल पूरा करेंगे, पहली चीज। दूसरी चीज, इस बार
यही मैं आपको नहीं काट रहा, वही वाली बात जो उन्होंने समस्या रखी, मैं यही बोल रहा हूँ कि आप एक वर्ग को तो एड्रेस कर देते हो, लेकिन हर कोई अलग विषय की पढ़ाई कर रहा है, एक वर्ग में ढेर सारी नौकरी आ जाने से दूसरा वर्ग तब भी संतुष्ट नहीं होता।
अगर आप इस बार इंडिया गठबंधन का मैनिफेस्टो या कांग्रेस का मैनिफेस्टो देखें, उसमें उन्होंने बाकायदा भर्ती कैलेंडर जारी किया है कि हम इस वैकेंसी की इस तार, इस तारीख को हम जो है अधिसूचना जारी करेंगे, इस तारीख को पेपर करवाएंगे और इस तारीख को हम नियुक्ति दे देंगे। तो बाकायदा भर्ती कैलेंडर तमाम नौकरियों का कांग्रेस के मैनिफेस्टो में देखो उन्होंने जारी कर दिया पूरी, मतलब कि हम सरकार बनने के इतने दिन बाद अधिसूचना इस नौकरी की जारी करेंगे, फिर इतने दिन बाद पेपर करा करके और नियुक्ति दे देंगे।
अच्छा तर्क है, लेकिन फिर मैं हो सकता है कि उनको शायद बेहतर याद हो, 2014 में भी लोगों ने एक मैनिफेस्टो पढ़ा, वहां पर भी एक आंकड़ा था, वहां पर भी एक तारीख थी, वहां पर भी एक संख्या थी। तो मैनिफेस्टो से जमीन तक में क्या रह जाता है? और दूसरा जो आप लोग सब एक बात बता रहे हैं, मेरे मन में एक सवाल और आया, जब सालों से वैकेंसी नहीं आ रही तो सिस्टम काम कर कैसे रहे हैं?
देखिए, पहले तो मैं मैनिफेस्टो पे बात कर लूं। हिंदुस्तान में कांग्रेस की हुकूमत लगभग सत्तर साल तक रही है और उसमें जो है आज ये पहली बार जिस तरीके का मैनिफेस्टो जारी किए हैं कि नहीं हम एक लाख रुपया प्रति वर्ष जो है अप्रेंटिस बेरोजगारों को हम अपनी तरफ से देंगे। ये पहले भी कर सकते थे, अचानक से इस समय करना, मैं मानता हूं कि जो भी पॉलिटिकल पार्टियां हैं वो हर जगह बेरोजगारों को ठगने का काम की है, लगातार ठग रही हैं, पार्टी कोई भी हो।
मैं आपको सॉरी बीच में रोक रहा हूं, मैं इसलिए कहा, देखिए 2014 का भी एक आंकड़ा आता है, आप लोग उसका भी हवाला देते हैं कि उधर एक वोट हुआ, अभी भी एक आंकड़ा आया है, तो जो ने कहा क्या लिखने से ये विश्वास आ जाता है कि वो होगा?
बिल्कुल विश्वास नहीं आता है। बीजेपी गवर्नमेंट जब 2014 में जब आई थी, एक बार उनका भी मैनिफेस्टो में दो करोड़ प्रति वर्ष रोजगार देने का वादा किया गया था, वो आज तक पूरा नहीं हुआ। उसी तरीके से कांग्रेस की हुकूमत भी पिछले कई सालों से रही है लगातार, लेकिन बेरोजगारों की समस्याओं को लेकर कोई विशेष कार्य नहीं किया गया है। तो सारी पार्टियों ने बेरोजगारों को अगर देखा जाए बेरोजगारी के दृष्टिकोण से, तो उन्होंने बेरोजगारों के हित में कोई काम नहीं किया। भले अभी मैनिफेस्टो में वो दे रहे हैं चाहे ये दे रहे हैं, बेरोजगारी समस्या इसलिए पॉलिटिकल पार्टियों के लिए नहीं बन पा रही है कि अभी भी बेरोजगार एकजुट होकर अगर ऐसी पॉलिटिकल पार्टियों के खिलाफ वोट करे, चाहे कोई भी हो, जो बेरोजगारों के भविष्य से हित से छलने का काम करती है, तो जो है उनके मैनिफेस्टो के पहले पेज के पहले नंबर पर जो है बेरोजगारी की समस्या अंकित हो जाएगी। ऐसा इसलिए नहीं हो पा रहा है कि बेरोजगार यूनिट नहीं हो पा रहा है, या नेताओं को यह लगता है कि बेरोजगार कोई वर्ग है नहीं, हम उनको फुसलाकर दूसरे मुद्दों पर भटकाकर जो है उनका वोट ले लेंगे, पांच साल बाद फिर एक लंबा चौड़ा मैनिफेस्टो जारी करेंगे कि हम दो करोड़ नौकरी दे रहे हैं, या हम जो है प्रत्येक वर्ष जो है आपको एक लाख रुपया अप्रेंटिस के द्वारा जो है दिया जाएगा। सारी पार्टियों का सब एक ही जो है सिक्के के दो पहलू हैं, सबका मामला वही है, बेरोजगारों के लिए कोई काम करने वाला नहीं है। अगर आप देख लीजिए उत्तर प्रदेश की स्थिति जो है, उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग जो उत्तर प्रदेश की सभी शिक्षक भर्तियों को करेगा, इसको बनाने में लगभग छह साल लग गया। 2019 में इसका प्रस्ताव पेश हुआ, बनते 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 2024 आ गया और अभी तक यहाँ पर अस्थायी शिक्षक नियुक्त नहीं हुए हैं। उत्तर प्रदेश में शिक्षक भर्ती बड़े पैमाने पे होती रही है, पहले भी होती रही है, और अब जो एक नया सगुफा था उत्तर प्रदेश की सरकार का कि नहीं हम प्राइमरी से लेके और हायर तक की शिक्षक भर्ती एक आयोग द्वारा करेंगे ताकि उससे पारदर्शिता बनी रहे और समय से काम हो, जल्दी जल्दी परीक्षाएं हो, जल्दी जल्दी लोगों को नौकरियां मिले। लेकिन आप देख सकते हैं पिछला इतिहास कि जब तमाम प्राइमरी, माध्यमिक और हायर का संस्थाएं अलग-अलग हुआ करती थी, तब भी जो है भर्तियां पांच-पांच साल में हो रही हैं। तो इस बात की क्या गारंटी है कि एक जगह उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन करने के बाद वो भर्ती नियमित रूप से सभी शिक्षक भर्ती हो जाएगी? इस बात की उम्मीद युवाओं को बिल्कुल नहीं है। और उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग का अभी तक अस्थायी जो है अध्यक्ष नियुक्त नहीं हुआ है। चार हजार एक सौ तिरसठ पद 2022 में आया हुआ है, जिसका कुछ अता पता नहीं है कि भर्ती कब होगी, परीक्षा कब होगा, परिणाम घोषित कब होगा। और लगभग बीस हजार चार सौ पचासी पद माध्यमिक शिक्षा मंत्री के कथनानुसार कि हमारा जो है टीजीटी में चार हजार तीन सौ पैंसठ पद जो है प्रवक्ता में खाली है, उन पदों को जो है हम कब भरेंगे कहीं कुछ अता पता नहीं है। चयन बोर्ड जो है ध्वस्त है, चयन आयोग का गठन है, बोर्ड लगा हुआ है, लोग एंजॉय कर रहे हैं, बारह मेंबर आ गए हैं, सब लोग चाय काफी पी के एंजॉय कर रहे हैं। बेरोजगार परेशान हाल है, सड़क पर है, गरीबी में अपना दिन काट रहा है, अपने अपने घरों से आता है और यहाँ पर आके तीन हजार पैंतीस सौ का कमरा किराए पर लेके किसी तरीके से दाल चावल खा के अपनी जिंदगी को गुजर बसर कर रहा है। लेकिन एक उम्मीद उसकी हमेशा बनी रहती है कि हम होंगे कामयाब, एक दिन इसी इलाहाबाद की मुकद्दस जमीन से एक नौकरी पाकर किसी भी तरीके से दिन रात मेहनत करके हम लेकर जाएंगे और अपने माँ बाप के सपनों को पूरा करेंगे, उनके अरमानों को पूरा करेंगे और जो रिश्तेदार और पड़ोसी जो, जो हमको उन निगाहों से देखते हैं उनको भी एक करारा जवाब देंगे कि हम नौकरी पा गए हैं और सर सर्व गर्व से ऊंचा करके जो है अपने माँ बाप का दिखाएंगे।
जो आपने कहा ना वो युवाओं का दर्द है, और इसलिए मैं कहता हूं, और इसी जगह पर मैं इस चर्चा को इसलिए भी विराम देना चाह रहा हूं क्योंकि इसके बाद इसमें बहुत बातें जुड़ेंगी तो ये जो अंतिम भाव है वो शायद डाइल्यूट हो जाए, वो शायद हल्का हो जाए, वो शायद सतही हो जाए। लेकिन इन सब के बीच में कई सारे ऐसे प्रसंग हैं जो प्रयाग के बारे में, जो इलाहाबाद के बारे में खूब कहे जाते हैं। जो इन्होंने कहा वो डीबीसी हम सबको एक स्लैंग लगने लगा है कि दाल भात चोखा, लेकिन वो एक मजबूरी भी है जो उन्होंने कहा जब पैसा नहीं होगा तो युवा क्या करेगा, जो सालों से तैयारी कर रहा है वो क्या करेगा। लेकिन एक बात जो मोटे-मोटे तौर पर आप सबने कही है, मैं एक चीज जरूर चाहूंगा और वो मेरी ओर से अपील है, आप लोग तमाम लोग एक बहुत बड़े संगठन का हिस्सा हैं, आप लोग बहुत सारे छात्रों के बीच में रहते हैं, बहुत सारे अपने दोस्तों को, मित्रों को, रिश्तेदारों को जानते हैं। एक काम हमारी ओर से करिएगा, लोगों को बताइएगा कि अमर उजाला ने एक चर्चा की, आप उसका हिस्सा बने, आप उसमें शरीक हुए। उन लोगों ने, अमर उजाला वालों ने एक बात कही है, बात ये कि कोई भी मुद्दा, कोई भी कारण, सबकी अलग-अलग पढ़ाई है, सबकी अलग नौकरी हो सकती है, सबका अलग विषय हो सकता है, कोई मुद्दा, कोई कारण, कोई पक्ष, कोई पार्टी, आप जिसका मैनिफेस्टो आपको पसंद आए वो चुनिए, लेकिन वो सब चुनने के बाद वोट जरूर करिएगा। प्रयागराज जैसे शहर में एक समस्या हमने देखी है कि इतना वो शहर, वो इलाका जो पूरी दुनिया को बुद्धिजीवी देता है, वो वोटिंग प्रतिशत में 50 से भी नीचे रह जाता है, वो कम रह जाता है। और उत्तर प्रदेश में दो चरणों का जो मतदान हुआ वो देखकर भी हमको लगता है कि इसको बढ़ाने की जरूरत है, क्योंकि जब आप लोग मुद्दों की बात करते हैं ना तो नेताओं को समझ आ जाता है कि वोट डालने वाली जो कतार है वो मुद्दों की कतार है, वो भीड़ नहीं है, वो समीकरण की भीड़ नहीं है। और इसीलिए मुद्दों की बात करना और उससे ज्यादा उस पर चर्चा करना बहुत जरूरी है। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, अपनी बात रखी, अपने मुद्दे रखे, स्पष्टता से, साफगोई से बात हुई है। आपको इस बातचीत में कोई भी विषय ऐसा लगता है जो छूटा हो तो कमेंट करके बता दीजिएगा। फिलहाल इस चर्चा में आप सभी का जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।